एक दौर था जब मोबाइल फ़ोन भी कल्पना थी, लेकिन फिर आया इंटरनेट, जिसकी स्पीड कभी कम नहीं हुई। और आज 1G से शुरू हुआ ये इंटरनेट भारत में 5G स्पीड में लॉन्च हो चुका है। खास बात यह है कि हाल ही में हमारे यूपी के लखनऊ में भी 5G सेवा शुरू की गई है। लखनऊ के किन किन इलाकों में शुरू होगी 5G की सर्विस और क्या होंगी इसके मानक, यही जानेंगे हम आज की इस वीडियो में। 5G सेवा के लिए फिलहाल देश के 13 शहरों को चुना गया है, जिसमें लखनऊ भी शामिल है। लखनऊ में टेलीकॉम कंपनी एयरटेल ने 5G प्लस सेवाओं को लॉन्च किया है। 5G की सेवा फिलहाल लखनऊ के कुछ चुनिंदा इलाकों में ही उपलब्ध रहेगी, जैसे गोमती नगर, हजरतगंज, अलीगंज, ऐशबाग, राजाजीपुरम, अमीनाबाद, जानकीपुरम, आलमबाग और विकास नगर। लागू होने वाली इस 5G सेवा के मानक की बात करें तो कंपनी पूरे शहर में सेवाओं को उपलब्ध कराने के लिए अपने नेटवर्क का तेजी से विस्तार कर रही है। एयरटेल 5G प्लस सेवाएं ग्राहकों को चरणबद्ध तरीके से उपलब्ध करवाई जाएगी। फिलहाल 5G सक्षम उपकरण पर बिना किसी अतिरिक्त शुल्क के इन सेवाओं का लाभ उठाया जा सकेगा। एयरटेल के ग्राहक 4G की स्पीड से 20-30 गुना अधिक गति वाले अत्यधिक तेज नेटवर्क का उपयोग कर सकते हैं। मौजूदा सिम पर ही 5G का लाभ उठाया जा सकेगा। केवल इसके लिए 5G सेटिंग ऑन करना होगा। ऐसे में नए मोबाइल फ़ोन पर अब 5G स्पेसिफिकेशन की जांच करना ज़रूरी है, यानी वह 5G कंपेटेबल है या नहीं। 5G नेटवर्क तीन बैंड्स, लो बैंड, मिड और हाई फ्रिक्वेंसी बैंड स्पेक्ट्रम के जरिए काम करता है। 5G नेटवर्क में इंटरनेट की स्पीड 4G से 10 गुना तेज होती है। 5G पर वीडियो कॉल का अनुभव पहले से बेहतर होगा, यानी अगर 4G में वीडियो स्ट्रीमिंग रुक जाती थी या फिर बफर होता था तो यह दिक्कत 5G के साथ देखने को नहीं मिलेगी। इंटरनेट की इस स्पीड का फायदा शिक्षा और स्वास्थ्य के साथ कई क्षेत्रों में होगा। एक और 5G के कई फायदे हैं तो वहीं इसके कई नुकसान भी देखे जा रहे हैं। जानकारों के अनुसार 5G स्पीड के कारण मोबाइल के ज़्यादातर पार्ट्स काम करेंगे, जिसके कारण मोबाइल में बैटरी की खपत भी पहले के मुकाबले ज़्यादा होगी। ऐसे में इसका सीधा असर मोबाइल की बैटरी लाइफ पर पड़ेगा और बैटरी घट जाएगी। 5G कनेक्टिविटी की रेंज ज़्यादा दूर तक नहीं होती है। फ्रिक्वेंसी वेव्स केवल थोड़ी दूर तक ही ट्रैवल करने में समर्थ होती है। तथ्य यह है कि 5G फ्रिक्वेंसी पेड़, टावरों, दीवारों और इमारतों जैसे अवरोधों से बाधित हो सकती हैं। इससे बचने का एकमात्र तरीका 5G टावरों की संख्या को बढ़ाना है, जिससे समस्या का समाधान हो सकता है। हालांकि इस समाधान पर काफी खर्च होता है। आपको क्या लगता है, 5G सेवा शुरू होने से फायदे होंगे या नुकसान? हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। फिलहाल आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलेंगे किसी नई जानकारी के साथ।